11th class start करते हैं इंटिकमेटे में 3.3 exercise में question number 6 तो 6 question given है यहाँ पे काफी लोगों को typical लग रहा हो कैसे लगाँ कोई बात नहीं लगाते हैं easy method से तो दिया यहाँ आपे sin pi by 4 minus x cos pi by 4 minus y minus sin pi by 4 minus x sign given है question लाना क्या sin x plus y लाना है अब कैसे lines को बहुत simple तरीकिस लाया जा सकता है बस आपको एक formula इसके फालो करना है और पूरा answer एक बार में आ जाएगा तो क्या करेंगे एक चीज बदाएगा यह एंगल मतलब चीज देखने हैं यहाँ पर एंगल रिपीट हो रहा है जो एंगल यहाँ पर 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 यहाँ तो ही तरह के question में एंगल है तो ऐसा करते हैं दोनों एंगल को लेट करेता है एक को मैंने माल लिया ए और दूसरे को एंगल को मैंने माल लिया बी तो याने यहां पर चीज के आ गई इंटी कर देखिक कर चीज को फलसडी किसे एक आपका आ गया मचेश कर साईड में लास व्ीडियो मीनद आорот पर सारे आपको मैंने लिखे दे चुका हूँ का इस चैनल पर वेंचा करते हैं तो बस करना है क्या है इसको इक्वाल लग देना है किसके सब्सक्राइब करेंगे ऑपक्राइब कितना था, pi by 4, minus x, पिर सोचे b कितना था, pi by 4, minus y, इतना हो गया, उसके बाद कि अगर नहीं, यह pi by 4, pi by 4, कितना हो दा है, 45 हो दा है, pi by 4 is equal to, होता है 45, अगर दो बाँ, pi by 4 आएगा, मिस, दो बाँ, 45 आएगा, दो बाँ, 45 आएगा, दो बाँ, 45 आने पर, दो बाँ, उसके बाद बताऊंगा आखर क्या हुआ वैसे क्लियर आपको हो जाएगा अगर मैं यहां से निगेटिव साइन कॉमा निकालों निकालों तो वैल्यों जाए कॉस 90 मैनस एक स्प्लस वाई तो यह कंडीशन हम लोग पढ़ चुगेंगी कॉस 90 मैनस थीटा जो होता है साइन थी एकॉल टू साइन थीटा और थीटा यहां पहे कितना है एक्स प्लस वाई हो गया कम्पीट आंस मिलते हैं नेक्स्ट कोश्ट पे जल्दी से स्टार्ड करते हैं नेक्स्ट कोश्ट कॉश्ट कॉपी पनर रखे साथ में लिखते रहे हैं सब क्लियर होने वाला आपको तो अब करना है क्या चीज है यहाँ यह फावला बनना है उपर कि चीज का अन्दा है 10 A plus B का तो क्या होता फावला मैंने लास्ट में पीछे लिखा था लास्ट कोशें में 10 A plus B is equal to होता है 10 A plus 10 B upon one minus 10 A into 10 B यह होता है माइनस के लिए यहाँ माइनस आता यहाँ प्लस आता मैं लिखोंगा नहीं भी सीधे अप्लाई करूंगा किलिए रहा भई आब 11 ग्लास के स्टुट्ट हो अब 10 लगाते हैं पायव फॉर प्लस एक्स पायव फॉर में फॉरे फाय बीट विरनस और ओंझ के ओंई 10a, 10a कितना होगा? 45 b कितना है? x 10x, अब यसे उपा में फाल लगाया है अब लगाता हूँ नीचे नीचे वाले हिम करना है किया? माइनस में जो होदा है 10a-b का जो फालल आता है 10a-b के फालले में सिर्फ इतना से फर्क है उपर माइनस आता है और नीचे पिलस आता है, बस इतना स्काम करना है, तो लगाते हैं इसे फालल यह क्या है? 45 है 1045 माइनस 10x 1 प्लस 1045, 10x यह डिगरी, यह डिगरी, डिगरी, सब डिगरी की लगा दी मैंने अब 1045 कितना होदे? 1045 से 1, तो बस आपको लगा देना है 1045, 1 प्लस 10x, अब आउन 1 मैंस यह 1045 है, 1 की इंट गरी 10x से कितना हैगा? 10x आ जाएगा सेम आज नीचे आते है, 1 मैंस का 10x अपन 1 प्लस 10x वैल्यू आज चुके दिखने रहा चाहे, उपर कर देता हो, आप जब पल्टेंगे तो यह पूरा पॉर्शन ऊपर आके नीचे वाली चीज ऊपर आजाएगा, यह उपर वाली चीज नीचे आजाएगा, यह ज़स्ट और हमारा आज़ाएगा, क्योंकि इसकी इससे प्लाइए होईगा, तो दोनों सेम कॉंटिटी है, तो लग जाएगा इस सकते हो, दो लिख भी सकते हो, तो फीर स्टार करती है, तो फीर स्टार नीच्ट कॉषचिन, आपटी लगा इसकी नीच्ट कुषच्ट कॉमिक नमबर 8, to start करते हैं, नेक्स्ट कुषच्टन, कॉरुक।ट नमबर 8 इसगएगा, को और पाई प्लस X और कॉष्फ मैनिस X साइन पाई मैनस X कोष्फ पाई वियर वे डू प्लस X तो यह चीज़ें जाते हैं लोग याद रखते हैं डून्टीश को फिर इनकी वैली Joyce है लेकिन एक व्यारिक पूर पूरा चैपूंसके बारे में आपका चैनल पर आपका देख सकते है विभे शौट वदारों तो दीए केसि-लींग क्लियर हो जाएगा आपको यह जीरो होता है यह जो सथयरो्त होता है कि इसटीओ सबसाट्ण होता है अब इसको बोल दें इसको पई वाय तू बोल दें इसको बोल दें इसको जो है ऑं बोल देते हैं कितने helps 2 बोल देते हैं इसको कितना बोल देते हैं कितनी वेल्य होगा इसके 2 पाई होगी ठीकी वैल्य जागा चुकी है आगे first quadrant में देखेए क्या a s t c बस याद के all ने सारे positive second ने sign positive इसमें 10 positive इसमें cos positive तो आदें से से पहले cos 180 180 प्लस ठीटा कितना होगा 180 प्लस 1.80 से भी छादा, यह πाई में होता है 180 डिगरी में, यह रिदिंध वैल्यू है यह हमारा 180 गीरी होता है, ठीक piv 2.80 डिगरी होता है, य्जेंज होने होता है, एकजेक्ट और 22 by 7 नहीं होता है, पाई में 22 by 7 होता है, यह radian में था, यह हमारा किस्प में था, डिकरी में यह फर्ग है, अब क्या करेंगे, कॉस 180 प्लस ठीटा, मीस 180 प्लस प्लस मीस 180 से जादा, जादा मीस पहुच गए, थर्ड में, जब थर्ड में पहुचते हैं, तो 10 पोजिटिव होता है, यह और कॉस कैसा होगा, नीए तिवो, तो मैनास कोस X आ जाएक, इंटो होता है, कोस मैनस X जो होता है, कोस X होता है, क्यू इन नीगेटिव X में सूर्टेशन उल्टा हो गए, अब आते हैं, cos 90 plus x ये pi by 2 कितना होता है, 90 होता है अब देखले भी याद रसकता भी नया नया इसलिए अब थोड़ा बदा रहो, 90 होता है हलकल कि आपको यादी हो जाएगा pi by 2 में 90, अब फिर सोचा करो फिर अब अब क्या करेंगे, cos 90 plus theta cos 90 plus theta means 90 जादा means हो गया, second quadrant को 90 यहाँ तक होता है, तो second quadrant sign positive होता है, तो cos तो होगा negative तो यहाँ जो आरा है, minus kind लेकिन 90 में हमेशा change हो जाता है, cos का sign, तो sin x आ जाएगा, bracket लगा दे दो ये negative sign आ जाएगा हमारा बाहर इसकी इंटुकली, square हो गया ये negative negative cut हो गया, बचा है कितना cos square upon cos square x upon sin square x, यानि cos upon sin, जानते हैं cot, square लगा है, तो square भी लगा देंगे हो गया complete question, इस तरह से questions को solve करेंगे, आपको clear हो गया होगा, लिखते रहेंगे, note करते रहेंगे, सब आदा रहेगा आपको तो मिलते हैं, next video में, next question के साथ